हम बात कर रहे हैं Refex इंडस्ट्रीज़ की। लास्ट ट्रेडिंग डे की बात करें तो स्टॉक ने हमको एक परसेंट तक के अपसाइड के साथ क्लोजिंग दिखाई है। गिरावट आई थी उस वक्त हमने डिस्कस किया था 140 के सपोर्ट लेवल को। हम देख सकते हैं स्टॉक 140 के सपोर्ट से बाउंस बैक हुआ है और रिजेक्शन फेस कर रहा है 156 के लेवल पे। दो दफ़ा स्टॉक ने रिजेक्शन फेस किया है, लेकिन जब दोनों दफ़ा गिरावट आई है तो स्टॉक ने सपोर्ट कहाँ लिया, जहाँ इससे पहले स्टॉक रिजेक्शन फेस किया था 148, 150 के लेवल पे। ऊपर की ओर ही आप स्टॉक सस्टेन हो रहा है। 140 से जब रिकवरी आई है तो स्टॉक 150 के ऊपर सस्टेन हो रहा है। अब यहाँ से हमको बड़ा सेलिंग देखने के लिए नहीं मिल रहा, गिरावट आ रही है तो 148, 150 के लेवल पर स्टॉक सपोर्ट ले रहा है, अपने रिसेंट लो को ब्रेकडाउन नहीं कर रहा है। तो यहाँ से रिफेक्स का खेल पलट सकता है। इमीडिएट जो सपोर्ट का काम कर रहा है हम देख सकते हैं 148 का लेवल, और स्टॉक जब तक इस लो के ऊपर है यानी 140 के ऊपर है तब तक इसमें आप अपसाइड के चांस बने हुए। जिस दिन भी रिफेक्स 140 के लेवल को ब्रेकडाउन करेगा उसके बाद फिर बड़ी गिरावट दिखा सकता है। लेकिन यहाँ आप इसके में बने हैं अप ट्रेंड के चांस, ब्रेकआउट के चांस बने हुए। यहाँ से रिफेक्स हमको तेज़ी दिखा सकता है, लेकिन इसके कंफर्मेशन के लिए हमको नज़र रखनी होगी किस लेवल पर उसको हम डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। अब अगर इमीडिएट टारगेट की बात करें तो जहां से स्टॉक ने दो दफ़ा रिजेक्शन फेस किया 156 का लेवल अपना पहला टारगेट रहेगा और इमीडिएट टारगेट रहेगा। इसको ब्रेकआउट कर जाता है तो नेक्स्ट जो टारगेट रहेगा 160 का लेवल। अब 160 के लेवल पर हम थोड़ी सी नज़र डालते हैं। जब गिरावट आ रही थी 148 के आसपास, 150 के आसपास स्टॉक सपोर्ट लेकर एक जंप दिखाया था। कहाँ तक का? 160 तक का। 160 से लेवल, लेवल से रिजेक्शन लिया तो आपने रिसेंट लो को ब्रेकडाउन करके 140 तक का फॉल स्टॉक ने दिखाया। तो इस बाउंस बैक के साथ 160 का जो लेवल है अब एक रेजिस्टेंस का काम करने वाला है, तगड़े रेजिस्टेंस का। इसी लेवल से रिजेक्शन फेस करके स्टॉक ने गिरावट दिखाई है। तो आप रिफेक्स के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा 160 का ब्रेकआउट। अगर इसको ब्रेकआउट करके स्टॉक सस्टेन हो गया तो फिर वैसे कंडीशन में क्लियर कट यहाँ से रिफेक्स में अप ट्रेंड का सिग्नल रहेगा। फिर अगला टारगेट 170 और इस बाउंस बैक के साथ 180 तक के भी फिर टारगेट रिफेक्स में हमको देखने के लिए मिल सकते हैं।
अगर आप DEMAT ACCOUNT ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।
वीडियो एजुकेशन पर्पज़ के लिए कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है।